हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले Indian Air Force Agniveer की अगली भर्ती के बारे में। इनटेक सेकंड 2024 वाले बैच की अगली भर्ती कब आने वाली है, नोटिफिकेशन कब तक जारी होगा और ऑनलाइन फॉर्म कब से भरने शुरू होंगे, एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, क्या हम इस बार अप्लाई कर पाएंगे या नहीं, एग्ज़ाम कब होने वाला है, तो ये सभी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अंत तक इस वीडियो को देखिए आप। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो भैया जी लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो पहली बार आए हो तो छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं Agniveer X and Y group की भर्ती के बारे में। नई भर्ती कब आने वाली है, कब तक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि साल में दो बार भर्ती आती है अग्निवीर की, और कब कब आती हैं हम आपको बता दें। एक आती है जुलाई में, ठीक है, जुलाई वाली भर्ती अपने समय पर आ गई थी, ठीक, और एक आती है दोस्तों दिसंबर में, जो कि महीना चल रहा है, यानी कि इसी महीने में दोस्तों न्यू वैकेंसी आपकी आने वाली है, नोटिफिकेशन आने वाला है। और दिसंबर में दोस्तों कब तक नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बता दें, एक्सपेक्टेड दोस्तों दिसंबर के लास्ट वीक तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा भारतीय वायुसेना की तरफ से, ठीक है। कमर कस लीजिए, इसी महीने में नोटिफिकेशन आने वाला है। दो बार भर्ती आती हैं Indian Air Force Agniveer की एक्स एंड वाई ग्रुप की, ठीक है। और जुलाई वाली भर्ती अपने समय पर आ गई थी, जैसे कि हम आपको दिखा दें वन सेकेंड दोस्तों, अग्निपथ वायु की योजना के तहत ये भर्ती आती है, ठीक है। और जो भर्ती आई थी आपकी वो आई थी वन सेकेंड सत्ताईस जुलाई को, ठीक है। और दिसंबर के लास्ट वीक यानी कि अंतिम सप्ताह तक दोस्तों आपकी न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल सकता है एक्स एंड वाई ग्रुप का, ठीक है, सेकंड 2024 वाले बैच का। तो आप तैयारी में लग जाइए दोस्तों। देखा जाए तो काफ़ी कम टाइम रह गया तैयारी करने के लिए, क्योंकि दोस्तों इस बार जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों वो होने वाला मार्च में, ठीक है। मार्च के लास्ट में आपका एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। और आपको बता दें जब आपका नोटिफिकेशन डिक्लेयर किया जाएगा, मात्र तैयारी करने के लिए ढाई या तीन महीने ही मिलेगा, ढाई महीने ऑलमोस्ट देखा जाए तो हर बार जो भर्ती आती हैं ढाई या तीन महीने ही मिलते हैं दोस्तों तैयारी करने के लिए। तो जितना हो सके तैयारी में लग जाइए, मार्च में आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। एक्सपेक्टेड हमने आपको बता दिया है मार्च में इस बार दोस्तों Indian Air Force Agniveer के एग्ज़ाम शुरू हैं और आपकी न्यू वैकेंसी दोस्तों इस महीने के लास्ट वीक तक आ जाएंगी, ठीक है। नोटिफिकेशन डिक्लेयर कर दिया जाएगा और जनवरी से दोस्तों आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। ढाई सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रहने वाली, जैसे कि आप देख सकते हैं जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए एंड एससी एसटी वालों के लिए भी ढाई सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रहेगी, ठीक है। तो आप तैयारी में लग जाओ जितना हो सके। आगे बात करते हैं दोस्तों आपकी एज के बारे में। दोस्तों इंडियन एयरफोर्स की भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी एज होना चाहिए साढ़े सत्रह साल से लेके इक्कीस साल के बीच। जिन्हों का भी एज दोस्तों साढ़े सत्रह से लेके इक्कीस साल के बीच है वो अप्लाई कर सकते हैं, योग्य हैं। ठीक, कमेंट करके बताओ कि आपकी एज इसके क्राइटेरिया के बीच है या नहीं। साढ़े सत्रह से लेके इक्कीस साल के बीच आपका एज होना चाहिए। और डीओबी दोस्तों हम आपको बता दें इसमें छः महीने आप ऐड कर दीजिए। ठीक है, साल में दो बार भर्ती आती हैं, वैकेंसी आती है तो आप जानते हैं, तो इसमें छः महीने आप ऐड कर दोगे तो इस बार डीओबी क्राइटेरिया रहने वाला है सत्ताईस दिसंबर 2003 से लेके 27 दिसंबर 2003 से लेके वन सेकेंड 27 जून 2007 के बीच। ठीक है दोस्तों, यदि आपकी एज इस क्राइटेरिया के बीच है तो आप योग्य हैं, आवेदन कर पाएंगे। कमेंट करके बताओ दोस्तों आपकी एज इस क्राइटेरिया के बीच है या नहीं, डीओबी। ठीक है, जिन्हों का भी एज है तो भाई अभी से आप तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। आपकी न्यू वैकेंसी दोस्तों बहुत ही जल्द आने वाली है। टोटल दोस्तों वैकेंसी जो आएंगी वो साढ़े तीन हज़ार के तकरीबन होंगी, पैंतीस सौ के तकरीबन दोस्तों वैकेंसी आएंगी एक्स और वाई ग्रुप की, जिसे दोस्तों अब बदल दिया गया जब से अग्निपथ की योजना लागू की गई है। ठीक है, एक्स ग्रुप को कह सकते हैं दोस्तों हम साइंस सब्जेक्ट और वाई ग्रुप को कह सकते हैं अदर देन साइंस सब्जेक्ट। तो न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन जल्दी हमें देखने को मिल सकता है, तो आप कमर कस लीजिए। जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो सबसे पहले जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमने आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप बना दिया, पल पल की अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। आप टेलीग्राम पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो भाई नई भर्ती आपका इंतजार कर रही है, आप तैयारी करते रहिए। भारतीय वायुसेना की तरफ से कोई भी अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। और रही बात दोस्तों आपकी एज की, तो हमने आपको बता दिया है कि आपकी एज साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल के बीच होना चाहिए आवेदन करने के लिए अग्निवीर वायु की भर्ती में। ठीक है, और इंटेक कौन सा रहने वाला दोस्तों, सेकंड 2024 वाला इंटेक है ये। और इस महीने के लास्ट वीक में दोस्तों कोई ना कोई अपडेट आएगा आपकी भर्ती से रिलेटेड। और जब भी भर्ती आएंगी तो सबसे पहले जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। बस आप चैनल पे ऐसे ही बने रहना। ठीक है, और जनवरी से दोस्तों आप आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरना दोस्तों जनवरी के फर्स्ट वीक से शुरू हो जाएंगे। दो सौ पचास रुपये यानी कि ढाई सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है। और इस बार मार्च में आपके एग्ज़ाम होने वाला, मार्च के अंत तक दोस्तों आपके एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। ठीक है, नहीं तो अप्रैल के शुरुआत में दोस्तों आपके एग्ज़ाम होंगे। तो कुल मिलाकर तीन महीने हैं आपके पास भली भांति तैयारी करने के लिए, तो आप तैयारी में लग जाइए जितना हो सके। इस बार दोस्तों अग्निवीर बनना है आपको, भारतीय वायुसेना ज्वाइन करनी है, इंडियन एयरफोर्स में जाना है, तो यही मौका कुछ कर दिखाने का, अभी नहीं तो कभी नहीं, जितना हो सके तैयारी कीजिए। ठीक है दोस्तों, अग्निवीर बनना है दोस्तों, आपको देश की सेवा करनी है, माँ बाप का नाम रोशन करना है, तो इस बार सिलेक्शन लेकर आना है। इंटेक सेकंड।
2024 वाले बैच में। तो जी जान लगा देनी है, तैयारी में आप लग जाइए। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना। वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आए तो भाई जी लाइक कर दो और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दो अपने यार दोस्त भाई मित्रों में। और भाई साहब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। पल पल की अपडेट हम आपके लाते रहते हैं। कोई भी अपडेट आता है दोस्तों इंडियन एयरफोर्स की तरफ से। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहिए, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।